मतलब दर्रे, ठीक है। तो आज के इस क्लास में हम लोग इंडियन ज्योग्राफी का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है और उसका नाम है दर्रे यानी passes. मैचिंग में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं आप लोगों के एग्जाम में, और उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इनकी लोकेशन और राज्यों के नाम आप लोगों से पूछे जाते हैं। यूपी जुडिशरी, यूपी एपीओ और बिहार जुडिशरी, बिहार एपीओ सभी में टॉपिक आता है। यूपी एपीओ में नहीं आता है क्योंकि यूपी एपीओ में इंडियन ज्योग्राफी नहीं आती है, मतलब ये वाला टॉपिक नहीं आता है। कुछ इंडियन ज्योग्राफी की करंट अफेयर रिलेट करके चीज़ें आती हैं, ठीक है भाई। तो चलिए इसको देख लेते हैं फटाफट से एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इससे समझते हैं कि भाई ये पहले है क्या, मतलब what is passes, मतलब ये है क्या, ठीक है। मतलब सबसे पहले क्वेश्चन आएगा कि भाई दर्रा क्या है। सबसे पहले दो क्वेश्चन यही आएगा, दर्रा क्या है, यही तो क्वेश्चन आएगा सबसे पहले, राइट, कि दर्रा क्या है। अब दर्रा क्या है ये समझ लेते हैं हम। तो दर्रा है a way made by nature, मतलब एक प्राकृतिक रास्ता, यानी एक रास्ता या एक प्राकृतिक रास्ता, यही क्या है, <coughs> यही क्या है, दर्रा है, ठीक है। और प्राचीन काल में यानी एंशिएंट टाइम में इसका जो यूज है, उपयोग है, वो लोग आने जाने के लिए करते थे। अब तो जैसे जैसे हम लोग मोनोटाइजेशन हो रहा है हम लोगों में, तो वैसे वैसे हम रोड बना दिए, सड़कें बना दिए, ब्रिज बना दिए, रेल बना दिए, लेकिन पहले तो ऐसे लोग नहीं थे। तो पहले में इन्हीं रास्तों का प्रयोग लोग एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ को, एक माउंटेन से दूसरे माउंटेन को, एक माउंटेन रेंजेस से दूसरे माउंटेन रेंजेस को पार करने के लिए प्रयोग करते थे। तो तब इन्हें ही क्या कहते हैं, दर्रा कहते हैं। बात क्लियर होगी सबको। अब इनकी लोकेशन जो है आपसे पूछी जाती है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए इनको हम लोग जो हैं वो देख लेते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम लोग लद्दाख के जो हैं कुछ passes देखेंगे, लद्दाख राज्य के कुछ दर्रे हम लोग देखेंगे, लद्दाख के दर्रे या passes, ठीक है। कौन कौन से हैं भैया? अगर मैं बात करूं आपके लद्दाख के, तो उनमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है आप लोगों के, जो एग्जाम में आते हैं वो आप लोग लिख लेंगे काराकोरम नंबर 1, काराकोरम passes, काराकोरम दर्रा, काराकोरम passes. एक तो ये आप लोगों को कहाँ पर है? लद्दाख में। केवल इनकी लोकेशन याद रखनी है आप लोगों को, ठीक है, क्लियर है। और लिखेंगे इसके बारे में <coughs> अगर आप लोग जानेंगे तो यह जो दर्रा है, यह जो दर्रा है ये यारकंद और तारीम, लिख लेंगे यारकंद, यारकंद एंड तारीम, तारीम मार्ग इसी से गुजरते हैं, इसी से गुजरते हैं। मतलब इस दर्रे से जो रास्तों का नाम है वो रास्ते यारकंद मार्ग और तारीम, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है भाई, क्लियर है। कहाँ पर है? लद्दाख में। और इसके बाद ये भारत के ऊंचे दर्रों में से एक है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। मतलब सब भारत का ऊंचे दर्रों में, हालांकि भारत का सबसे ऊंचा खारदुंगला passes है, वो मैं आप लोगों को अभी लिखवाऊंगा। दूसरा लिखेंगे आप खारदुंगला, खारदुंगला, खारदुंगला दर्रा, ये भी कहाँ पर है? लद्दाख में है। वो लिखेंगे भारत का सबसे ऊंचा दर्रा, सबसे ऊंचा दर्रा, ठीक है, क्लियर होगी बात सभी को, क्लियर। दूसरा लिखेंगे आप लोग जो इम्पोर्टेंट है एग्जाम, ये लद्दाख के ही है, ठीक है। नंबर 3 लिखेंगे आप लोग जोजिला दर्रा, कौन सा? जोजिला, जोजिला, जोजिला passes देखेंगे तो जोजिला जो है अगर हम बात करें तो वो है आपका लद्दाख राज्य में। कहाँ पर? लद्दाख में। और ये इसकी क्या विशेषता है, अगर जोजिला दर्रे की बात करें तो ये श्रीनगर को कारगिल से, आप लोग लिख लेंगे श्रीनगर को किससे जोड़ रहा है? कारगिल से जोड़ रहा है भाई, श्रीनगर को कारगिल से जोड़ रहा है, ये आप लोग नोट करेंगे। और श्रीनगर को कारगिल से, और आप लोग लिखेंगे श्रीनगर को, दूसरी लाइन भी लिख लेंगे, श्रीनगर को, श्रीनगर को लेह से जोड़ रहा है, ठीक है। दोनों पॉइंट आप यहाँ पर लिख लीजिएगा। इसके बाद आप लोग लिखेंगे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, लिखेंगे <clears throat> लिखेंगे बुर्जिल दर्रा, ठीक है, कौन सा? बुर्जिल दर्रा। नंबर 4 लिखेंगे बुर्जिल passes, बुर्जिल दर्रा, तो ये भी कहाँ पर है? आपके लद्दाख में। ठीक है भाई, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं, आगे बढ़ेंगे। ठीक है, और ये आप लोग नोट कर लेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एक आप आगे लिखेंगे, लिखेंगे पीर पंजाल, लिखेंगे पीर पंजाल। पीर पंजाल पहले ना जम्मू, ये सारे पहले जम्मू कश्मीर के ही पार्ट थे, क्योंकि लद्दाख अभी यूनियन टेरिटरी बना है। लिखेंगे पीर पंजाल, पीर पंजाल के बारे में लिखेंगे सारे बच्चे, लिखेंगे, लिखेंगे यह दर्रा, लिखेंगे यह दर्रा Jammu and Kashmir and Ladakh के बॉर्डर पर स्थित है। बॉर्डर पर मतलब दोनों राज्यों की सीमाओं पर स्थित है। ठीक है, क्लियर है? ये आगे आगे बढ़े, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से मुझे बताएंगे फटाफट से। और ये है कहाँ पर, कहाँ पर है? पीर पंजाल। पीर पंजाल आप लोग लिखेंगे कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, चलिए आगे लिखेंगे। अब कुछ श्रीनगर जम्मू कश्मीर के देखेंगे, जैसे बनिहाल। बनिहाल कहाँ पर है? J&K में है। ठीक है, बनिहाल के बाद लिखेंगे जो इम्पोर्टेंट है, लिखेंगे बनिहाल passes, लिखेंगे कहाँ पर है आपका? जम्मू एंड कश्मीर में। ठीक है, और एक जम्मू कश्मीर में आप लोग लिखेंगे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है चांगला, चांगला, चांगला passes, ये कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में। इसके बाद आप देखेंगे सिपकिला, सिपकिला लिखेंगे, ये है आपका हिमाचल प्रदेश में। और एक लिखेंगे बाड़ा लाचा, ये भी आपका हिमाचल प्रदेश में। उत्तराखंड में लिखेंगे माना, नीति और लिपू लेख, ये कहाँ पर है आप लोगों के तीनों? ये उत्तराखंड में, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर लिखेंगे आप लोग उत्तराखंड के हो गए, हिमाचल के हो गए, इसके साथ साथ आप लिखेंगे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एक हिमाचल में ना रोहतांग और लिख लेंगे, हिमाचल का लिख लेंगे रोहतांग, रोहतांग passes, ये कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, हिमाचल प्रदेश का एक रोहतांग लिख लेंगे, एक सिपकिला, एक बड़ा लाचा। क्लियर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और जो रोहतांग आपने लिखा है ना, ये वाला लिख लेंगे, मनाली से लेह की सड़क को जोड़ता है, मनाली से लेह की सड़क मतलब शहर को जोड़ता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, क्लियर है। माना जो दर्रा लिखा है आपने, माना, ये लिख लेना, ये उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है, भारत को तिब्बत से जोड़ता है। भारत को किससे जोड़ता है भैया? तिब्बत से जोड़ता है, ये आप लोग नोट करेंगे। ठीक है, इसके बाद दो दर्रे लिखेंगे जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एक है नाथुला, एक है आपका जलेपला। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू। नाथुला और जलेपला बोथ are Sikkim, ये आप लोग देख लेंगे। ठीक है, इनके राज्यों के नाम जो हैं वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, इसके बाद आप लोग लिखेंगे कहाँ के, वो लिखेंगे बोमडिला और दीफू, लिखेंगे बोमडिला और दीफू passes, ये दोनों कहाँ पर हैं? अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है भाई, ये कहाँ पर हैं? अरुणाचल प्रदेश में। ये मैं क्लास में रिवाइज कराऊंगा आप लोगों को, जब इसके MCQ करेंगे तो याद हो जाएंगे, एक बार में याद नहीं होंगे, जब बार बार इनको करेंगे तो याद हो जाएंगे। ठीक है, क्लियर है। एक और लिखेंगे आप लोग जो अरुणाचल प्रदेश का पूछा जाता है, वो है यांग याप, यांग याप, ये भी अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, एक तुजू दर्रा लिख लेंगे, कई बार पूछा जाता है तुजू दर्रा, तुजू, तुजू passes, ये है मणिपुर में। ठीक है, बुरहानपुर लिखेंगे, बुरहानपुर लिखेंगे एमपी में। ठीक है, थालघाट, थालघाट लिखेंगे महाराष्ट्र में। बहोरघाट लिखेंगे महाराष्ट्र में। पालघाट लिखेंगे तमिलनाडु में। ठीक है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। नहीं, तमिलनाडु नहीं, केरल में लिखेंगे। तमिलनाडु को जोड़ता है ये नीलगिरी पहाड़ियों को, केरल वो लिखेंगे, ये लिखेंगे नीलगिरी, और नीलगिरी पड़ती हैं तमिलनाडु में, नीलगिरी और अन्नामलाई, अन्नामलाई की पहाड़ियों को, पहाड़ियों हिल्स को जोड़ता है। ठीक है भाई, क्लियर होगी बात सभी को, क्लियर है? तो ये आप लोग जो है याद करेंगे, लगभग 20 जो है मैंने आप लोगों को लिखवा दिए। क्लियर है? एक इसमें जो है ना एक चीज़, एक मिनट, एक मैंने चांगला लिखवाया था ना, चांगला, ये चांगला, ये जो लिखवाया था चांगला, पहले ना जम्मू कश्मीर ही था, बट ये यूनियन टेरिटरी बदल गई तो लद्दाख हो गया। इसको करेक्शन कर लेना, लद्दाख। ठीक है, इसको करेक्ट कर लेना लद्दाख वाला। ठीक है, और <coughs> यही, और जो ये लिपू लेख लिखा है ना, लिपू लेख, इससे लिख लेना कैलाश मानसरोवर, कैलाश मानसरोवर यात्रा इसी से होती है। ठीक है, तो ये थे आप लोगों के कुछ इम्पोर्टेंट दर्रे जो एग्जाम में बस ये मैचिंग में आएंगे कि कौन सा दर्रा किस राज्य में। अब मैं आप लोगों को थोड़े से इसके MCQ करा देता हूँ। ठीक है, मतलब इसके आपको MCQ 5-6 MCQ मैं करा देता हूँ, तो आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि वो क्या नाम है, किस तरीके से इससे जो है वो क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, साथ के साथ आप लोगों के प्रैक्टिस भी हो जाएगा। ठीक है भाई, क्लियर है? तो एक बार जो है इसको हम लोग MCQ कर लेंगे तो आप लोगों को आइडिया हो जाएगा। सबको समझ में तो आ रहा है भाई? कहाँ गए भाई?